सबसे पहले बात करते हैं जवाहरलाल नेहरू। पंडित जवाहरलाल नेहरू जो थे वो कौन सी पोस्ट पर थे? तो पंडित जवाहरलाल नेहरू जो थे वो external affair and Commonwealth relation post पर वो थे। यानी एक्सटर्नल अफेयर और कॉमनवेल्थ रिलेशन जो पोस्ट दी गई थी, क्योंकि इसके ऊपर एक गवर्नर जनरल भी तो थे हमारे, लॉर्ड माउंटबेटन भी इस समय हुआ करते थे। तो लॉर्ड माउंटबेटन के नीचे दूसरे नंबर पर आता था इनका नाम जवाहरलाल नेहरू, जो कि शुरुआत में विदेश मंत्रालय यानी एक्सटर्नल अफेयर संभालते थे और इन्हीं को प्राइम मिनिस्टर का दर्जा दिया गया था। दूसरे जो व्यक्ति थे इंटरिम सरकार 1946 में, वो थे सरदार वल्लभ भाई पटेल। सरदार वल्लभ भाई पटेल जो थे वो home information and broadcasting ministers थे। Home affairs and broadcasting minister जो थे वो कौन थे? वल्लभ भाई पटेल, भारत के पहले सबसे पहले होम मिनिस्टर थे ये। नेक्स्ट है राजेंद्र प्रसाद। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को 1946 में जब हमारा संविधान सभा नहीं बना था, उससे पहले ही बन चुका था, तो उसकी बात करें तो ये फूड एंड एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री को संभाले हुए थे, क्योंकि भारत सरकार जो है वो संविधान तो बना रही थी और देश का कानून बनाने का जिम्मा भी इन लोगों का था। सर डॉक्टर जॉन मथाई की बात करें तो डॉक्टर जॉन मथाई जो थे ये पहले इंडस्ट्रीज और सप्लाईज मिनिस्टर्स बने थे। सरदार बलदेव सिंह के बारे में पूछते हैं, ये पूछा गया प्रश्न है। सरदार बलदेव सिंह जो थे इंडिया के रक्षा मंत्री थे, डिफेंस मिनिस्टर थे। रक्षा मंत्री के बारे में जरूर पूछ सकता है, तो ये उस समय भारत के रक्षा मंत्री थे। लियाकत अली खान साहब जो थे वो वित्त मंत्री थे, फाइनेंस मिनिस्टर थे। और वहीं बात की जाए अगर आसिफ अली की तो रेलवे और ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर जो है वो आसिफ अली को बनाया गया था। और चक्रवर्ती राजगोपालाचार्य जो थे वो आपके एजुकेशन एंड आर्ट मिनिस्टर थे। बाद में इन्हीं चक्रवर्ती राजगोपालाचार्य को भारत का इंडियन गवर्नर जनरल बनाया गया था। ध्यान है आपको, भारत जब आज़ाद हुआ 1947 के बाद, तब लॉर्ड माउंटबेटन भारत के इंडिपेंडेंट इंडिया के पहले गवर्नर जनरल थे। लेकिन कुछ समय बाद लॉर्ड माउंटबेटन के जाने के बाद कुछ समय बाद चक्रवर्ती राजगोपालाचार्य को भी बनाया गया था गवर्नर जनरल। तो नाम यहाँ ग्यारहवें नंबर पर, लेकिन गवर्नर जनरल की पोस्ट पर भी आ चुके थे ये। तो उस समय सारे के सारे लोग बहुत महत्वपूर्ण थे और बहुत ज़्यादा ही एजुकेटेड लोग उस समय हुआ करते थे। आगे बात करते हैं, जैसे कि मैंने आपको बात की कि कुछ समिति हम लोग पढ़ने वाले हैं, इसमें कुछ कमिटीज पढ़ने वाले हैं समितियां के बारे में, आइए उनकी चर्चा कर लेते हैं। जब देश का संविधान बन रहा था तो बहुत सारी कमिटीज बनाई गई थी। जब देश का संविधान बनाया जा रहा था तो बहुत सारी कमिटीज बनाई जा रही थी और इन्हीं कमिटीज में से कुछ इंपॉर्टेंट कमिटीज की आज हम लोग बात करने वाले हैं, क्योंकि संविधान बनाने के लिए कुछ मुद्दों पर चर्चा करने के लिए कमिटीज बनानी पड़ती है। दोस्तों ये ट्रेंड तो आज भी आप देखते हैं कि सरकार के ऊपर जब भी कोई बड़ी बाधा उत्पन्न होती है, कोई नया काम करना होता है ना सरकार को, तो सरकार क्या करती है कि सबसे पहले कमेटी बनाती है और कमेटी अपने रिकमेंडेशन पेश करती है। कमेटी में कोई ऐसे वैसे लोग नहीं होते, बहुत नामी गिरामी और अनुभवी लोग होते हैं जिनको पता है कि इसमें इस योजना को कैसे सक्सेसफुल किया जा सकता है। तो संविधान भी बहुत अच्छा बने और संविधान भी सालों तक रहे, इसके लिए अलग अलग काम के लिए अलग अलग कमिटीज बनाई गई थी। उसमें से सबसे पहली कमेटी जो मैं आपको बताना चाहूँगा वो है यूनियन पावर कमेटी।
यूनियन पावर कमेटी जो है, इसको हिंदी में बोलते हैं हम लोग संघ शक्ति समिति, संघ शक्ति समिति। इसके जो चेयरमैन थे, जो अध्यक्ष थे, वो थे जवाहरलाल नेहरू। आप देख सकते हैं जवाहरलाल नेहरू इनके अध्यक्ष थे। दूसरी जो कमेटी उसका नाम है union constitutional committee. Union constitutional committee को हिंदी में बोलते हैं संघीय संविधान समिति। तो ये संघ संविधान समिति या संघीय संविधान समिति, इसके अध्यक्ष भी जवाहरलाल नेहरू थे। जो पहली दो कमेटियां हैं उसके चेयरमैन कौन थे, उसके प्रेसिडेंट कौन थे, अध्यक्ष वो जवाहरलाल नेहरू थे। हमारी जो तीसरी कम, आ, कमेटी है वो है प्रोविंशियल कॉन्स्टिट्यूशनल कमेटी, यानी प्रांतों के लिए संविधान की क्या की जाए या प्रांतों के लिए अलग से संविधान बनाए या इसी सेंट्रल संविधान में क्या प्रावधान उनके लिए अलग से किया जाए। तो प्रोविंशियल कॉन्स्टिट्यूशनल कमेटी जो है, प्रांतीय संविधान समिति, उसके अध्यक्ष थे सरदार वल्लभ भाई पटेल। कितनी पावर देना चाहिए स्टेट गवर्नमेंट को, क्या होना चाहिए या नहीं, स्ट्रक्चर बनाने का काम इनने किया था। और मेन जो सबसे इंपॉर्टेंट कमेटी थी जो इसको लिखने वाली थी, संविधान को लिखने वाली जो कमेटी है ना, वही सबसे इंपॉर्टेंट कमेटी है और उसका नाम है ड्राफ्टिंग कमेटी, या इसे कहते हैं प्रारूप समिति भी कहा जाता है। तो प्रारूप समिति के जो अध्यक्ष है वो आपके भीमराव अंबेडकर, बी आर अंबेडकर प्रारूप समिति के चेयरमैन थे। तो बी आर अंबेडकर के बारे में भी कहा जाता है कि सबसे महत्वपूर्ण रोल अदा करने वाले व्यक्ति अगर कॉन्स्टिट्यूशन में कोई थे तो वो थे बी आर अंबेडकर। और वो कमेटी का नाम क्या है? प्रारूप समिति। ये ये समिति का हिंदी में एक और नाम मिलता है, हो सकता है कंफ्यूज करने के लिए दे दे, तो मैं आपको बताना चाहूंगा इसका हिंदी में एक और नाम है मसविदा समिति, मसविदा कमेटी, और अंग्रेजी में तो इसको बोलते हैं ड्राफ्टिंग कमेटी, जो आपके सामने लिखा हुआ है। लास्ट कमेटी इसमें से जो हम लोग देखना चाह रहे हैं, सबसे इंपॉर्टेंट कमेटी इसमें से वो भी आती है, उसका नाम है advisory committee on fundamental rights and minority and tribal और एक्सक्लूड्स एक्सक्लूडेड एरिया, ट्राइबल एरिया के लिए, मानवाधिकार आयोग के लिए, मानवाधिकार के लिए, ह्यूमन राइट्स के लिए, fundamental rights के लिए और माइनॉरिटीज के लिए, अल्पसंख्यक और मौलिक अधिकार के लिए जो कमेटी बनाई गई थी, सबसे बड़ी कमेटी थी ये सभी कमेटीज में से। इसमें टोटल 54 मेंबर भी थे, सबसे ज़्यादा बड़ी कमेटी थी और इसके हेड थे सरदार पटेल। कितने कम fundamental rights होने चाहिए और ट्राइबल्स के लिए क्या करना है, ये सारी चीज़ें इसी में मेंशन की गई थी। आगे बढ़ते हैं, सबसे इंपॉर्टेंट कमिटीज़ के बारे में बिल्कुल पूछा जाएगा कि ये कमेटी क्या है। ड्राफ्टिंग कमेटी के बारे में पूछा जाता है, जिसको हम लोग ने क्या नाम दिया था, प्रारूप समिति। मतलब हम लोगों ने ना हिंदी में इसका क्या नाम है, प्रारूप समिति। तो प्रारूप समिति जो है, जिसे हम लोग ड्राफ्टिंग कमेटी कहते हैं, ड्राफ्टिंग कमेटी का बारे में पूछा जाएगा तो मैं इसकी एक डेट लिख देता हूं, 29 अगस्त को इसको बनाया गया था, 29 अगस्त 1947 29 अगस्त 1947 को इस कमेटी को बनाया गया था, जिसका नाम था ड्राफ्टिंग कमेटी। ड्राफ्टिंग कमेटी के जो चेयरमैन थे, ड्राफ्टिंग का मतलब होता है लिखना, ये ध्यान रखना कि ड्राफ्ट का मतलब क्या होता है, लिखना या बनाना। तो संविधान को लिखने वाले या यूं कहूं कि संविधान को बनाने वाले कमेटी कौन सी थी, तो संविधान को लिखने या संविधान को बनाने वाली जो कमेटी थी उसका नाम था ड्राफ्टिंग कमेटी। ड्राफ्ट करना का मतलब ही होता है फ्रेम करना। तो उस कमेटी में टोटल कितने मेंबर थे? टोटल उस कमेटी में सेवन मेंबर थे, ये मैं आपको बता दूं। ड्राफ्टिंग कमेटी में सेवन मेंबर थे। जा सबसे ज्यादा क्वेश्चन इसी कमेटी को लेकर के पूछे गए। कहां से क्वेश्चन पूछे गए ये भी बता दूंगा मैं आपको। सबसे पहली बात तो कितने मेंबर थे ये पूछ लिया गया है, कौन उसके चेयरमैन थे, तो आपको चेयरमैन दिख रहा है बी आर अंबेडकर। इसके टोटल मेंबर सात थे। पहले मेंबर बी आर अंबेडकर है, दूसरे मेंबर जिनका नाम आप देख सकते हैं अल्लादी कृष्ण स्वामी अय्यर। अल्लादी कृष्ण स्वामी अय्यर जो हैं ये उसके दूसरे व्यक्ति, दूसरे मेंबर थे अल्लादी कृष्ण स्वामी अय्यर। तीसरे जो मेंबर है वो है के एम मुंशी, के एम मुंशी, के एम मुंशी इसके दूसरे सदस्य हैं। और तीसरे और चौथे जो सदस्य है बी एल मित्तर। मैं आपको बताना चाहूंगा कि आप अगर अभी सर्च करोगे तो बी एल मित्तर नहीं मिलेगा आपको, बी एल मित्तर की जगह चेंज हो गए थे। तो नेक्स्ट थे डीपी खेतान। तो दो लोग की जगह दो दूसरे लोग आए थे, एक की जगह आया था टी टी कृष्णमाचारी, टी टी कृष्णमाचारी, और डीपी खेतान की जगह आए थे माधव राव, माधव राव। दो लोग चले गए थे। ये इन आ, इनकी तबीयत दोनों की बिगड़ चुकी थी, इसकी वजह से इन दोनों की जगह एक जगह आए थे टी टी कृष्णमाचारी, ये लोग आए थे, और दूसरे इनकी जगह आए थे माधव राव, ये ध्यान रखना। तो उसके बाद ये मेंबर हो चुके थे। और नेक्स्ट है मोहम्मद सैयद मोहम्मद सादुल्ला, और नेक्स्ट है N Gopal Swami Ayyangar, N Gopal Swami Ayyangar, A double Y A N G E R, Ayyangar. तो एन गोपाल स्वामी आयंगर, सैयद मोहम्मद सादुल्ला, माधव राव कृष्णमाचारी अय्यर, अल्लादी कृष्ण स्वामी अय्यर और बी आर अंबेडकर, ये सात मेंबर थे। लेकिन एक क्वेश्चन यहां से पूछा गया था कि बी एल मित्तर की जगह कौन आया था, तो बी एल मित्तर की जगह आए थे T T Krishnamachari. DP Khaitan की जगह कौन आए थे, तो आए थे माधव राव। इन दोनों को हटाकर तो ये पूछा जाएगा कि ओरिजिनल शुरुआत में जब बनाई गई थी कमेटी तब कौन नहीं था सदस्य, तो ये दोनों नहीं थे, लेकिन बाद में किन दो व्यक्तियों की जगह दो आए, तो ये दो ध्यान रखना आप, इनकी जगह ये दो आए थे बस। इनकी तबीयत ठीक नहीं थी जिसकी वजह से इनको वहां से हटा दिया गया था, वो चले गए थे और ये दूसरे लोगों की अपॉइंटमेंट यहाँ पर की गई थी। इस प्रकार सात मेंबर कंप्लीट होते हैं, ये ध्यान रखना आप।
तो ये ड्राफ्टिंग कमेटी सबसे इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है आपका Constituent Assembly. Constituent Assembly में को एक और पावर दे दिया गया एज ए पार्लियामेंट। देखना, ध्यान रखना इसका, मैं बताना चाहूंगा आपको कि भारत आजाद हो गया था 1947 में, ये तो आप भली बात ही जानते हैं। इंडिया इंडिपेंडेंट हो गया था 1947 में, और 1947 से पहले की अगर मैं आपसे पूछूंगा कि बताओ जरा पहले भारत में 1947 से पहले भारत में राज कौन करता था, तो आप बोलोगे सर अंग्रेज करते थे। और अंग्रेज अगर भारत में रूल करते थे तो इसका मतलब है कि अंग्रेज भी भारत में क्या बनाते थे, लॉ फ्रेम करते थे। लॉ मेकिंग पावर किन के पास में थी? ब्रिटिश इंडिया के पास में थी, ब्रिटिश गवर्नमेंट के पास में थी, ये मैं बोल सकता हूं। 1947 से पहले हमारे लिए जो कानून बनाते थे वो कौन थे? ब्रिटिश गवर्नमेंट थी, ब्रिटिश इंडिया थे। अब जब वो चले गए तो ये लॉ बनाने की पावर किसको दे देंगे? तो ये लॉ बनाने की पावर उनने किसको दे दी थी? Constituent Assembly को दे दी थी। किसको दे दी थी? संविधान सभा को दे दी थी। ये ध्यान रखना आपको बस, संविधान सभा को। तो after independent Constituent Assembly becomes first parliament of India. First parliament क्यों बोला गया? आजादी के बाद, स्वतंत्रता के बाद संविधान सभा को ही, स्वतंत्र संविधान स्वतंत्र संविधान संविधान सभा के बाद ही भारत की पहली संसद बनती है। कौन? संविधान सभा, स्वतंत्रता के बाद, क्षमा करें, स्वतंत्रता के बाद ही पहली संविधान सभा कौन बनी थी हमारी? संसद बनी थी संविधान सभा, और उसके अध्यक्ष थे गणेश वासुदेव मावलंकर। इसको ऐसे समझे आप, मैं इसको ऐसे समझाना हूँ, उसको ज़्यादा इजीली समझ में आ जाएगा, नहीं तो बार बार पढ़ोगे अलग अलग शब्द तो कंफ्यूज हो जाओगे। मैं सबसे पहले बात कर दूं कि संविधान सभा क्या है। संविधान सभा, इसको हम लोग क्या लिखते हैं? Constituent Assembly of India, ये है ना Constituent Assembly of India. संविधान सभा के दो फंक्शंस थे। अगर काम की बात करें हम लोग, अगर मैं बात करूं कि इसके फंक्शंस क्या है, तो इसके दो फंक्शंस थे। एक क्या, एक है ड्राफ्टिंग कॉन्स्टिट्यूशन, मतलब संविधान बनाना। संविधान सभा का एक काम क्या था? संविधान बनाना। और दूसरा काम क्या था संविधान सभा का? दूसरा काम था लॉ फ्रेम करना। क्या बनाना?
कानून निर्माण। आजादी के बाद कानून निर्माण का काम इनको कब मिला था? 1947 के बाद। यही बोलना चाह रहे हैं कि संविधान सभा को उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद दूसरा काम दे दिया गया था कि अब हम तो जा रहे हैं, अंग्रेज जा रहे हैं, तो आप कानून भी बनाएं, क्योंकि आप संविधान तो पहले से बना रहे थे ना। तो जब संविधान बनाने के लिए लोग मीटिंग करते, जब इनकी मीटिंग किसके लिए होती है? कॉन्स्टिट्यूशन के लिए होती, तो मैं बोलता कि राजेंद्र प्रसाद जो थे वो कौन थे? इनके अध्यक्ष थे। राजेंद्र प्रसाद इसकी अध्यक्षता करते हैं। लेकिन जब बात करें लॉ फ्रेम करने की, जब जब ये कानून बनाने के लिए इनके लोग सेम थे, लोग अलग अलग नहीं थे, संविधान सभा की बात कर रहा हूँ। जब ये लॉ फ्रेम करने के लिए बात करते, मतलब एज ए पार्लियामेंट की मीटिंग होती है, लॉ फ्रेम कौन करती है? पार्लियामेंट करती है। तो ये पहली पार्लियामेंट है इंडिया की। तो एज ए पार्लियामेंट का काम करते हैं तो इनके जो चेयरमैन होते, अध्यक्ष होते, वो कौन होते? हेड। तो इनके हेड कौन होते? अध्यक्ष मीटिंग के वो होते हैं G B G V Mavalankar, G V Mavalankar, Ganesh Vasudev Mavalankar. यही बात है, बोलना चाह रहा हूँ कि भाई आजादी के बाद संविधान सभा का रोल चेंज हुआ था, और चेंज हुआ था कि बढ़ गया था रोल। इसको ऐसे बोल सकते हैं कि after independence Constituent Assembly becomes first parliament of India and Ganesh Vasudev Mavalankar was the first president, यानी स्पीकर बोल सकते हैं उसको। ये स्पीकर थे उसको, पार्लियामेंट के प्रेसिडेंट को क्या बोलते हैं? स्पीकर बोलते हैं। इसलिए ये मैंने आपको यहाँ समझा दिया। तो ध्यान रखिएगा, दो दो काम पार्लियामेंट कर रही थी, कॉन्स्टिट्यूशन बनाना, लॉ फ्रेम करना, क्योंकि अंग्रेज चले गए थे तो काम हमको सौंप के चले गए थे। इसलिए क्वेश्चन ये भी पूछा गया था which is the first parliament of India, Bharat की पहली पार्लियामेंट किसको बोलते हैं? Constituent Assembly को बोलते हैं, संविधान सभा को बोलते हैं।